हेलो चिल्डरेंड कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ आप सब अच्छे होंके कर एविएस में हमने अपना 7th chapter रीट करके और समझ कर complete कर लिया था तो आज हम इसकी exercises करेंगे but before that let us summarize the chapter तो चलिए शुरू करते हैं the nearby area of a house is called neighborhood घर के आसपास का जितना भी area होता है उसे हम क्या बोलते हैं पडोस बोलते हैं और पडोस में जो लोग रहते हैं उन्हें हम neighbors यानि की पडोसी बोलते हैं neighbors help each other पडोसी एक दूसरे की मदद करते हैं some important places in the neighborhood are park, post office, market, bank, police station, school, hospital, bus stop, fire station and railway station कुछ जो जरूरी या महत्वूर जगाएं हैं जो हमारे पडोस में होनी चाहिए वो हैं पार्क मतलब बगीचा, post office डागघर, market बाजार, bank, police station, police station, school, विध्याले, hospital, अस्पताल, bus stop, busड़ा, fire station, दमकल विभाग और railway station तो ये सारी जगाएं पडोस में हमारे होना ज़रूरी है लेकिन ऐसा भी नहीं है कि हर किसी के पडोस में ये सारी जगाएं होती ही है किसी के में कम होती हैं, किसी के में जादा होती है We should keep our parks clean हमें अपने parks को clean रखना चाहिए We keep our money and jewelry in a bank हम अपने पैसे और जितने भी गहने होते हैं कहां रखते हैं? बैंक में रखते हैं Post office में हम अपनी चिठ्थियों को post करते हैं Market में हम अपना रोज का जरूरत का सामान खरीदते हैं Police station में जो police होती है वो हमारी मदद करते हैं School में हम पढ़ने लिखने और अच्छी आदतों को सीखने के लिए जाते हैं Hospital में हम अपना इलाज करने के लिए जाते हैं करवाने के लिए Bus stop पर बस में हम दूसरे शहर जाते हैं और यह यातायात का सस्ता साधन है Fire station के जो लोग होते है विप आग को जो building में आग लगी होती है उसको बुझाते हैं और लोगों को बचाते है और railway station में हम या तो train पकड़ने जाते हैं या अपने दोस्तों को छोड़ने या उन्हें receive करने जाते हैं तो यह था chapter का summarization अब हम इसकी exercises देखते हैं First exercise is Take the correct one एक sentence लिखा है और नीचे कुछ options दिये हैं जिन में से कुछ ही सही होंगे तो चलिए देखते हैं In a dash, we can play, walk and do exercises ऐसी कौन सी जगा है या कौन सी चीज है जहां पर हम खेलते हैं चहल कदमी करते हैं या फिर exercises व्याया हम करते हैं Option है market, park, bus stop या all of these All of these मतलब होता है उपर जितने भी option दिये हैं ये सब ही आएंगे तो बताईए ऐसी कौन सी जगा है जिसमें हम खेलते हैं वाक करते हैं या फिर exercise करते हैं हां वो है park यहाँ पर हमने park पर ticklet कर दिया और यहाँ पर park को fill कर दिया ओके नाव second देखते हैं डैश, keep us safe from thieves हमारी चोरों से रक्षा कौन करता है options है fireman, doctor, police या postmaster fireman मतलब जो लोग आग बुजाते हैं doctor जो हमारा इलाज करते हैं postmaster, post office का head होता है और police जिसको आप जानते ही है तो बताइए इन में से कौन हवारी चोरों से रक्षा करता है police तो हमने यहाँ पर tick लगा कर यहाँ पर police लिग दिया एक बात का ध्यान रखियेगा आप लोग गलती करते हैं जैसे कि यहाँ पर park लिखा है यह sentence के बीच में हमने word लिखा है तो आप लोग इसे capital letter से लिख देते हैं जो की गलत है यहाँ पर capital letter से लिखा है कोई problem नहीं है लेकिन sentence के बीच में आपको capital letter का use नहीं करना यह sentence की starting है तो यहाँ पर हमें capital letter का use करना है ओके? third is we learn to read, write and draw in a dash हम लिखना, पढ़ना और draw करना कहां सीखते हैं options हैं police station, school, fire station या फिर bank बताईए हम इन चारों जगहों में से किस जगह पर लिखना, पढ़ना या draw करना सीखते हैं आप लोग कहां सीखते हैं police station में अच्छ तो fire station में सीखते हैं school, write हम लोग कहां सीखते हैं school में, तो यहां पर भी हमने क्या लिखती है school, यह देखिए मैंने यापे small letter से starting की है, क्यों? क्योंकि यह sentence के end में हाया है word fourth sentence है, an ambulance takes patients to the dash, ambulance जो होती है, वो patient को कहां लेकर जाती है देखते हैं, option क्या-क्या है हमारे पास? railway station, market, hospital, airport अगर हमने ambulance बुलाई है तो ambulance हमें कहां ले जाएगी? railway station market, hospital, right कहां ले जाएगी? hospital ले जाएगी तो यहां पर हमने लिख दिया hospital ओके? अब देखते हैं, next exercise next exercise है write T for true and F for false statement नीचे को statements या sentences दिये गए हैं अगर यह सही है, तो आपको T लिखना है और अगर गलत है, तो आपको F लिखना है तो चलिए पढ़ते हैं we can post letter at a hospital ऐसा possible है, या हम ऐसा करते हैं कि अगर हमें कोई चिठ्थी post करनी होती है तो उसे हम hospital में post करते हैं नहीं करते हैं, तो hospital में हम क्या करते हैं? अच्छा, तो hospital में हम अपना इलाज करवाने चाते हैं तो letters हम कहां post करते हैं? letters हम post करते हैं, post office में which means this statement is false तो हमने क्या लिख दिया? F लिख दिया A market has many shops Second sentence क्या है? A market has many shops एक बाजार में कई सारी दुकाने होती हैं? नहीं होती हैं? तो एक बाजार में एक ही दुकान होती हैं? नहीं ना, एक बाजार में कई सारी दुकाने होती हैं? तो यहाँ पर हमने लिख दिया T क्यों क्योंकि यह statement सही है firefighters की पस्ते फ्रॉम थीज firefighters जो हैं वो हमारी सुरक्षा करते हैं करते हैं लेकिन किस से करते हैं चोरों से नहीं ना चोरों से हमें कौन बचाता है तो यह हमारा statement false हो गया तो हमने यहाँ पर F लिख दिया जितने भी अच्छे या बड़े hospitals होते हैं उन सब के पास ambulance होती है क्या यह बात सही है? Yes, this statement is true तो यह हमने यहाँ पर T लिख दिया And the last exercise for today is fill in the blanks कुछ sentences है incomplete उनके लिख आपको यहाँ पर एक help box दिया गया है जिसमें से आपको words लेकर इनके proper blanks में fill करना है तो पहले हम words को पढ़ लेते हैं Festivals, Neighbors, Withdraw and Air Words कौन-कौन से है? Festivals, Neighbors, Withdraw and Air अब पढ़ते हैं sentences को one by one People who live in our neighborhood are called are dash जो लोग हमारे पढ़ोस में रहते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? देखिए इनमें से क्या बोलते हैं? Festivals बोलते हैं? नई, Neighbors बोलते हैं? हाँ, उनको हम क्या बोलते हैं? Neighbors तो हम यहाँ पर क्या लिख देंगे? Neighbors जो पढ़ोसी होते हैं वे एक दूसरे के साथ या साथ में क्या celebrate करते हैं? चलिए देखते हैं Festivals Festivals celebrate करते हैं? Yes Neighbors celebrate festivals together तो यहाँ पर हमने लिख दिया Festivals Third is We get fresh dash When we go to park जब हम पार्क में जाते हैं तो हमें ताजा क्या मिलता है? दूद अच्छा ताजा पनीर मिल जाता होगा कौन-कौन खाता है पनीर? पनीर भी नहीं मिलता पार्क में तो फिर क्या मिलता है? चलिए help box में से देखते हैं Festivals हो गया Neighbors हो गया Withdraw Withdraw मतलब होता है निकालना ठीक है ना? तो पार्क में withdraw मिलता है? No Air हाँ पार्क में हमें क्या मिलता है? Fresh Air मिलती है तो हमने यहाँ पर Air लगती है और लास्ट है We can dash money at any time using ATMs हम किसी भी समय ATM का यूज करके क्या कर सकते है money को? पैसे को? Withdraw मतलब निकाल सकते हैं मैं निकाल समझाया था ना? तो यहाँ पर लिख दिया withdraw तो यह थी आपकी आश्ट के exercises Question answers इसके मैं next class में करवाऊं की Goodbye, have a nice day जाए प्याट झाल झाल